आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। अभी हम लोग पाठ पंद्रह कक्षा नौ क्षितिज बुक से megh aaye के प्रश्न अभ्यास देखेंगे। इसके कवि sarveshvae dayal saxena जी हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इसमें प्रश्न एक है कि बादलों के आने पर प्रकृति में जिन गतिशील क्रियाओं को कवि ने चित्रित किया है उन्हें लिखिए। तो इस कविता को अगर आप पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि इसमें पूरा कविता का सारांश पूछा गया है। तो चलिए इसको लिखते हैं। तो बादलों के आने पर प्रकृति में निम्नलिखित गतिशील क्रियाएं हुई जिन्हें कवि ने चित्रित किया है। पहला है कि बादलों के आने पर हवाएं बहने लगीं। दूसरा है कि पेड़ हवाओं के बहने से झुकने लगे। तीसरा है धूल भरी आंधियां चलने लगीं। चौथा है नदी ठिठक गई, पीपल के पेड़ झुकने लगे। पांचवा है लताएं पेड़ों में लिपट गईं, तालाब भर गए। और छठवां और आखिरी है क्षितिज में बिजली चमकी, बांध टूटने लगे। तो यहाँ पे लास्ट में आप लिख सकते हैं कि क्षितिज में बिजली चमकी और झरझर बरसात होने लगी। प्रश्न दो है कि निम्नलिखित किसके प्रतीक हैं। इसमें पहला है धूल, तो इसका उत्तर होगा कि धूल जो है उत्साहित बालिका का प्रतीक है। दूसरा है पेड़, पेड़ जो है मेहमान नवाजी को उत्सुक ग्रामीण का प्रतीक है। तीसरा है नदी, नदी जो है घूंघट से झांकने वाली नवविवाहिता का प्रतीक है। फिर है लता, तो इसका उत्तर होगा कि लता मेघ का इंतजार करती माननी नायिका का प्रतीक है। माननी माने रूठी हुई, जो मनाना चाहती है, इस प्रकार की नायिका का प्रतीक जो है वो लता है। और पांचवा और आखिरी है इसमें ताल, तो ताल का उत्तर होगा कि अतिथि का पैर धोने के लिए पानी लाने वाले घर के सदस्य का ये प्रतीक है। प्रश्न तीन है कि लता ने बादल रूपी मेहमान को किस तरह देखा और क्यों। तो इसका उत्तर को हम लिख सकते हैं क्योंकि पूरे के पूरे कविता में हमने समझा है कि लता जो है वो नायिका है, वो दमांद रूपी जो मेघ रूपी मेहमान है उसके इंतज़ार में वो गांव में बैठी हुई है और उसके ना आने पे वो रूठी हुई है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि लता ने बादल रूपी मेहमान को विरह वेदना में व्याकुल ग्रामीण मानिनी के समान किवाड़ से छुप कर देखा। मानिनी माने रूठी हुई। बादल रूपी पति पूरे एक साल बाद आया है। लता गर्मी, अब यहाँ पे देखिए जो लता है ना वो गर्मी मतलब गर्मी का जो मौसम है उसका यहाँ पे विरह वेदना के रूप में रूपांतरण है। तो लता गर्मी विरह वेदना से व्याकुल थी, इसलिए वह उससे नाराज है, लेकिन साथ ही उसे देखे बिना भी नहीं रह पाती है। अब इसमें प्रश्न चार है, भाव स्पष्ट कीजिए। क है क्षमा करो गांठ खुल गई अब भरम की। तो इसका उत्तर होगा कि नायिका जो कि ग्रामीणों का प्रतीक है को भ्रम था कि इस वर्ष बादल नहीं आएंगे। बादलों के आकर जल बरसाने पर उसका संदेह दूर हो जाता है और वह क्षमा याचना करने लगती है।
अब इसका ख है, बाकी चितवन उठा नदी ठिठकी घूंघट सरके। तो इसका भाव है कि ग्रामीण महिला रूपी नदी बादल रूपी मेहमान को देखने के लिए रुक गई है। वह परंपरा अनुसार घूंघट उठाकर तिरछी नज़रों से देखने लगती है। अब इसमें प्रश्न पाँच है कि मेघ रूपी मेहमान के आने से वातावरण में क्या परिवर्तन हुए। तो इसका उत्तर है कि मेघ के आने से हवा बहने लगती है, जिससे पेड़ झुक जाते हैं, धूल भरी आंधी चलने लगती है, नदी बहने लगती है, लताएं पेड़ में छिपने लगीं, तालाब लबालब भर गए, बिजली की चमक के साथ साथ झमाझम बरसात होने लगी। तो देखिए, मेघ रूपी मेहमान के आने से पूरा का पूरा जो वातावरण है उल्लासित हो जाता है, उत्साहित हो जाता है और उसके स्वागत में तत्पर हो जाता है। इसी को इसके उत्तर में हमको लिखना है। अब आगे का प्रश्न देखते हैं। प्रश्न छः है कि मेघों के लिए बन ठन के संवर के आने की बात क्यों कही गई है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि बादल अलग अलग रंगों में और रूपों में आते हैं, जैसे लोग सज संवर कर मेहमान के रूप में गांव में जाते हैं। जिस प्रकार मेहमान की प्रतीक्षा और आवभगत किया जाता है, उसी प्रकार सतरंगी बादलों का स्वागत ग्रामीण जन गर्मी की व्याकुलता के कारण किसी दामाद की तरह करते हैं। इन्हीं कारणों के कारण मेघों के लिए बन ठन के संवर के आने की बात कही गई है। तो इसमें बिंबात्मकता का अनुपम उपयोग किया गया है। यहाँ पे बादलों के सजने संवरने को किसी मेहमान या दामाद के बन ठन के सजने संवरने से तुलना किया गया है और जिस प्रकार की आतुरता ग्रामीण जनों में दामाद को देखने को होती है या मेहमान को देखने को होती है, उसी प्रकार की आतुरता उन्हीं ग्रामीण जनों में गर्मी के व्याकुलता के कारण बादलों को देखने की भी होती है। उसी को इसके उत्तर में हमको लिखना है। प्रश्न सात है कि कविता में आए मानवीकरण तथा रूपक अलंकार के उदाहरण खोजकर लिखिए। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि कविता में आए मानवीकरण अलंकार के उदाहरण निम्नलिखित हैं। तो देखिए, इसमें मानवीकरण अलंकार का भरपूर उपयोग किया गया है, तो मैंने करीबन आठ को लिखा है। पहला है कि megh आए बड़े बन ठन के संवर के। तो यहाँ पे देखिए, मेघ की तुलना किसी आने वाले दामाद के साथ या मेहमान के साथ किया गया है, तो मानवीकरण है। दूसरा, आगे आगे नाचती गाती बयार चली। तो इसमें नाचने गाने का जो संबंध है वो इंसानों के साथ है, उसका यहाँ बयार या हवा के साथ तुलना किया गया है, तो इसमें भी मानवीकरण है। तीसरा, पेड़ झुककर झांकने लगे गर्दन उचकाए। यहाँ पे पेड़ के झुकने को इंसानों के गर्दन के झुकने से या इंसानों के झुकने से तुलना किया गया है, तो भी मानवीकरण है। चौथा है, आंधी चली धूल भागी घाघरा उठाए। तो यहाँ पे ये जो आंधी चली धूल भागी की तुलना किसी लड़की के तेज गति से चलने से किया गया है, तो इसमें भी मानवीकरण है। पांचवा है, बाकी चितवन उठी नदी ठिठकी। तो देखिए, इसमें नदी की तुलना किसी नायिका से किया गया है। छठवां है कि बूढ़े पीपल ने आगे बढ़कर जोहार की, तो बुजुर्ग के सम्मान की तुलना यहाँ पे पीपल से किया गया है, इसके कारण मानवीकरण है। सातवां है, बोली अकुलाई लता ओट हो किवार की। तो यहाँ पे नायिका की विरह वेदना को लता के रूप में दिखाया गया है, तो भी मानवीकरण है। और आठवां है, हरसायो ताल लाया पानी परात भर के। तो मेहमान के पैर धोने के लिए जो पानी लाया जाता है उसको यहाँ पे तुलना किया गया है, तो इसमें भी मानवीकरण है। इसमें एक और उदाहरण है रूपक अलंकार, जिसको इसमें पूछा गया है। तो रूपक अलंकार का यहाँ पे उदाहरण है क्षितिज अटारी गहराई। तो यहाँ पे क्षितिज की तुलना अटारी की गहराई के साथ किया गया है, तो ये रूपक अलंकार है। प्रश्न आठ है कि कविता में जिन रीति रिवाजों का मार्मिक चित्रण हुआ है उनका वर्णन कीजिए। तो इसका उत्तर लिखेंगे कविता में निम्नलिखित रीति रिवाजों का मार्मिक चित्रण हुआ है। पहला है मेहमान दामाद के आगमन से गांव वालों का उत्साहित होना एवं उसे जिज्ञासा के साथ देखना। तो जैसे कि हमको मालूम है कि गांव में जब दामाद आते हैं तो पूरे के पूरे गांव वाले उसको काफ़ी उत्साह और जिज्ञासा से देखते हैं, उसका यहाँ पे वर्णन है। दूसरा है घर के, के बुजुर्ग द्वारा मेहमान का सम्मान और सत्कार करना और मेहमान का पैर थाल में पानी से धोना। तो गांव में परंपरा है कि कोई मेहमान आता है तो उसके पाँव जो हैं थाली में पानी डालकर धोया जाता है, तो इस प्रकार के रीति रिवाज का वर्णन यहाँ पे है। तीसरा है कि नवविवाहिता का घूंघट की आड़ में तिरछी नज़रों से अपने पति मेहमान को देखना। तो गांव में नवविवाहिता महिला या नायिका जो है ना वो अपने पति को सीधे नहीं देखती है, बल्कि घूंघट में चेहरा छुपा कर देखती है। चौथा है कि मायके वालों के बीच नवविवाहिता का पति से बात ना करना। तो गांव में परंपरा है कि जो नवविवाहिता है वो पति से सीधा बात नहीं करती। तो इस प्रकार के रीति रिवाजों का वर्णन यहाँ पे किया गया है। प्रश्न नौ है कि कविता में कवि ने आकाश में बादल और गांव में मेहमान दामाद के आने का जो रोचक वर्णन किया है उसे लिखिए। तो देखिए पूरे कविता में इसी चीज़ का वर्णन है, इसको इसके उत्तर में हमको सारगर्भित तरीके से लिखना है। तो गांव में बादल रूपी मेहमान दामाद के बन ठन के आने से उत्साह छा जाता है। बादल रूपी मेहमान की सूचना देने बयार रूपी लड़कियां गांव को दौड़ती हैं। पेड़ रूपी ग्रामीण उल्लास में झूमने लगते हैं। बुजुर्ग रूपी बूढ़ा पेड़ झुककर मेहमान का स्वागत करता है। लता रूपी नवविवाहिता पेड़ रूपी दरवाजे की ओट में छिपकर अपने पति बादल को देखती है। तालाब रूपी प्रफुल्लित। प्रश्न नौ है कि कविता में कवि ने आकाश में बादल और गांव में मेहमान दामाद के आने का जो रोचक वर्णन किया है उसे लिखिए। तो देखिए पूरे कविता में इसी चीज़ का वर्णन है, इसको इसके उत्तर में हमको सारगर्भित तरीके से लिखना है। तो गांव में बादल रूपी मेहमान दामाद के बन ठन के आने से उत्साह छा जाता है। बादल रूपी मेहमान की सूचना देने बयार रूपी लड़कियां गांव को दौड़ती हैं। पेड़ रूपी ग्रामीण उल्लास में झूमने लगते हैं। बुजुर्ग रूपी बूढ़ा पेड़ झुककर मेहमान का स्वागत करता है। लता रूपी नवविवाहिता पेड़ रूपी दरवाजे की ओट में छिपकर अपने पति बादल को देखती है। तालाब रूपी प्रफुल्लित घर का कोई सदस्य पैर धोने के लिए थाल पानी भर के लाता है। बादल रूपी दामाद के आने से उनके ना आने का भ्रम दूर हो जाता है। मिलन की बेला में आंसू रूपी बरसात झरझर होने लगती है। तो बिल्कुल इसी प्रकार से ज़्यादा लंबा आपको नहीं लिखना है, लेकिन सभी चीज़ों को इसमें सम्मिलित करना है। अब हम लोग प्रश्न दस को देखेंगे।
तो प्रश्न दस है कि काव्य सौंदर्य लिखिए। पाहुन ज्यों आए हों गांव में शहर के, megh aaye बड़े बन ठन संवर के। तो देखिए काव्य सौंदर्य के दो भाग होते हैं, भाव सौंदर्य और शिल्प सौंदर्य। तो उत्तर में भाव सौंदर्य पहले लिखेंगे। तो यहाँ पे भाव है कि गांव दमांद रूपी बादलों के आने का सजीव वर्णन है। तो यहाँ पे देखिए गांव में जब दमांद रूपी बादल आते हैं उसी का काफ़ी अच्छे से और बिंबात्मक तरीके से वर्णन है। फिर शिल्प सौंदर्य में देखेंगे कि पाहुन ज्यों आए हों गाँव में शहर के में उत्प्रेक्षा अलंकार है। तो देखिए उत्प्रेक्षा अलंकार के लिए यहाँ पे ज्यों ज्यों त्यों मनु मानो जानो अगर ये कहीं पे है तो उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। फिर बड़े बन ठन के में अनुप्रास है, इसमें देखिए ब ब ये जो व्यंजन वर्ण है इसका बार बार आवृत्ति हो रहा है तो अनुप्रास अलंकार है। और megh aaye बड़े बन ठन के संवर के में मानवीकरण अलंकार है। तो यहाँ पे देखिए मेघ की तुलना किसी व्यक्ति से किया गया है तो मानवीकरण अलंकार है। भाषा साहित्यिक खड़ी बोली रचना तुकांत युक्त दृश्य बिंबात्मक और माधुर्य गुण से युक्त है। कविता सरल सहज गेय और ग्रामीण भाषा के शब्दों से निर्मित है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा लाभ पहुँचाएगा। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.